चलिए आज एक और अपने स्टूडेंट से मिलवाता हूं। जय नाम है, जो जबलपुर से हैं, एमपी के, और इनकी ऑल इंडिया 188 रैंक है। सबसे पहले बेटा आपको इस रैंक के लिए कांग्रेचुलेशन।
Thank you sir.
और जय अपनी सक्सेस जर्नी बताए उसके पहले मैं बताना चाहूंगा कि जय ने इस साल फाइनल ईयर के साथ ही एग्जाम क्वालिफाई किया है। तो जो बच्चे फाइनल ईयर में हैं, जब जय की सक्सेस स्टोरी सुनेंगे तो उनके अंदर एक कॉन्फिडेंस आएगा कि फाइनल ईयर के साथ रह के कर सकते हैं। तो जय, मैं चाहूंगा कि आप अपनी सक्सेस जर्नी बताएं और सबसे पहले कि आपने कब NIMCET के लिए सोचा, फिर किस ढंग से प्रिपरेशन की और फाइनल ईयर के प्रेशर को कैसे हैंडल किया।
Yes sir. Yes sir. तो सबसे पहले मैं सर को thank बहुत सारा और प्रतीक सर को और शरद सर को बहुत सारा thank you बोलना चाहूँगा सर, thank you उसके लिए। और सर के लिए सर की, सर की रैंक है, मैं तो मतलब बस सर को फॉलो करता गया। और सबसे मैं और दो तीन दो लोगों को फॉलो करना चाहूँगा। मेरी सबसे पहले तो आ, मेरी फैमिली, उनने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया मुझे। और एक तो भगवान है, उनने बहुत ज़्यादा साथ दिया, जैसा प्लान बनाया था पूरा वैसे ही चलता गया। और मेरे साथ ऐसा था कि आ, मैंने पता तो मुझे पहले ही चल गया था NIMCET के बारे में, आ, मतलब फर्स्ट ईयर के एंड में पता चल गया था, पर उस टाइम पे ऐसे ही ये कॉलेज की वगैरह चलता रहता था तो उसमें ही निकल गया कॉलेज में। फिर कोविड आ गया तो कोविड में भी घर में चलता गया, घर में चिल्लाने लगे सबकी, पढ़ते वढ़ते नहीं हो, कुछ करते नहीं हो। तो फिर मैंने सोचा चलो पढ़ना चालू करते हैं। तो फिर मैंने कोविड के थोड़े महीनों बाद ही मैंने थोड़ा चालू पढ़ना वढ़ना चालू किया कि हाँ चलो देखते हैं, कुछ कुछ पढ़ते हैं, पर कुछ कंसिस्टेंसी नहीं थी। मैंने फिर ऐसे यूट्यूब में देखता रहता था, तो फिर सर की वीडियो देखी, तो फिर सर, सर ने बताया था NIMCET के बारे में, कुछ कुछ पुरानी वीडियो देखी, तो उसमें देखा कि हाँ चलो देखते हैं ऐसा ऐसा है, तो फिर देख लिया था हाँ चलो देख देखेंगे आगे जाके। पर फिर क्या होता है, यूट्यूब में बहुत से लोग भड़का मतलब वो कर देते हैं कि भटका देते हैं, तो बोलते कि अरे छः महीने में निकल जाएगा, पाँच महीने में निकल जाएगा, तुम्हें ये बुक कर लेना, ये बुक कर लेना। तो मैंने सोचा अरे मेरा छः महीने में निकल जाएगा, मैं तो कर लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो फिर मैंने चालू मैंने सोचा था पढ़ूंगा आराम से नवंबर दिसंबर के आसपास, छः महीने में तो आराम से निकल जाएगा। तो फिर पर फिर कर लेते, सोचा था चलो थोड़ा कुछ कुछ टॉपिक पढ़ते जाएं, पर फिर चालू करे, पर कंसिस्टेंसी बिल्कुल भी नहीं थी कि मतलब चार दिन पढ़ा, फिर एक दिन नहीं पढ़ा, फिर पाँच दिन नहीं पढ़ा, ऐसे ऐसे निकल जाता था। बट फिर सर बोलते हैं बहुत बार कि सर बहुत बार कुछ सुनेंगे आप कि सर बोलते हैं कि मोटिवेशन अंदर से, जैसे प्रतीक सर बहुत बार बोलते हैं कि अगर सबसे तुम्हें मोटिवेशन हर कोई करते रहे, मोटिवेट करते रहे, तो वो तुम्हारा परमानेंट मोटिवेशन नहीं होता, वो तुम्हारा टेम्परेरी रहता है, तुम्हें हर कभी जरूरत पड़ेगी। पर अगर तुम्हारे अंदर से कोई मोटिवेशन मोटिवेशन तुम्हें कहीं भी मिल सकता है। तो ऐसे ही मेरी मदर एक बार ऐसे ही नॉर्मल बात कर रहे थे हम लोग, नॉर्मल कोई भी ऐसे इसके बारे में नहीं थी, बट वो बात कर रहे थे और उन्होंने बातों बातों पे एक बात कही थी कि हर किसी को लाइफ में सेकंड चांस ज़रूर मिलता है, ऐसा नहीं होता कि किसी को सेकंड चांस ना मिले, बस तुम्हें पहचानने की देरी है सेकंड चांस। तो वही मेरे को तभी क्लिक किया कि यार ये सेकंड चांस ही है, क्योंकि जेई टाइम पे मेरा नहीं निकला था और मुझे बहुत ज़्यादा खला था कि नहीं मुझे जाना था जेई के वहाँ पर, ऐसे एनआईटी आईआईटी वगैरह जैसे बड़े कॉलेज में जाना था। बट उस टाइम ऐसा था कि अ, नहीं निकला था, नहीं आया, अच्छी रैंक बिल्कुल बहुत गंदा गया था वो। तो वही मैंने सोचा ये मेरा सेकंड चांस है और इसको मेरे को अ, कल पूरे यूटिलाइज करना है सेकंड चांस। तो फिर मैंने दूसरे दिन से ही चालू किया और जहाँ एक दो दिन पढ़ता था अब दस घंटे चालू करा पढ़ाई करना एक साथ में। फिर ऐसे ही चलता रहा और ऐसे करते करते मैंने तीन महीने के अंदर पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लिया इलेवन ट्वेल्थ सब मिला के। तो उसके बाद फिर मैंने सोचा कि अब सर, मैंने सर के, तभी सर के ये ट्वेंटी ट्वेंटी का रिजल्ट वगैरह भी आया था, तो सर बताते थे कि ये ऐसा ऐसा हुआ और अ, मतलब रिजल्ट रिजल्ट सब पता चला कि सर के बारे में पता चला कि ऐसा ऐसा। तो मैंने सोचा कि सर के बहुत अच्छे से समझ में आता है, बट ऐसा था कि मेरे घर में मेरे पेरेंट्स बहुत ज़्यादा सपोर्टिव है, पापा बहुत ज़्यादा सपोर्टिव है। वो मतलब पढ़ाई होती है तो वो सब बंद कर देते कि मतलब नहीं कुछ नहीं, उसको पढ़ने दो आराम से। बट ऐसा हो जाता है फाइनेंशियल कंडीशन उतनी अ, मतलब ज़्यादा स्ट्रांग नहीं थी, तो मुझे और सर से पढ़ना था, पर ऐसा था फिर मैंने ठीक है टेस्टिंग ही करते, सर ने बोला था कि कुछ ना हो ना हो तो बट टेस्टिंग तो ज़रूर करना। तो ये तो स- सही बात है, टेस्टिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो फिर मैंने सर से वो करा, बात करी सर से, फ़ोन लगाया सर को और फिर मैंने टेस्ट सीरीज ज्वाइन करी। तब मैंने जब और सही में जब मैंने पहला टेस्ट दिया तो 50 क्वेश्चंस वाला टेस्ट था वो मैथ, मैथमेटिक्स का, और उसमें से मेरे 25 अटेम्प्ट्स थे और सिर्फ 20 क्वेश्चंस मेरे 20 क्वेश्चन भी सही नहीं थे उसमें, 15-16 क्वेश्चन सही थे। तब लगा यार नहीं हाँ टेस्टिंग तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर सर के सबसे बड़ी बात है कि मैं चौंक गया था टेस्ट सीरीज को देख के कि मैंने सोचा था कि हाँ हर रोज़ एक दो टेस्ट आएंगे, मतलब कभी कभी हफ्ते में एक आध दो टेस्ट आएंगे और बस उसके सॉल्यूशन टेस्ट के नीचे लिखे रहेंगे, इससे ज़्यादा क्या होगा। पर जब मैंने देखा तो मुझे कभी फील ही नहीं हुआ, ये तो मतलब नॉर्मल कोचिंग जैसी इम्पेटस की टेस्ट सीरीज है। तो मुझे सर इस, इस वही मैं बोलना चाहूँगा सर, मुझे कभी फील नहीं हुआ कि ये टेस्ट सीरीज है, मुझे हमेशा लगता रहा ये कोचिंग ही है। तो फिर मैंने टेस्टिंग चालू करी, सर एनालिसिस देते रहते थे और उसमें सर बताते भी जाते थे कैसे फॉलो करो। तो पहले कभी करता था फॉलो, कभी नहीं करता था, कभी नहीं करता था। और फिर मेरे को याद है एक बार अ, सौरभ सर का एक सेशन लिया था सर ने, तो उसमें सौरभ सर ने कहा था कि उनने अ, सर को बिना बिना देखे कुछ फॉलो किया और उनके ऐसे आई। तो बस अब सर ने कुछ भी बोले सर फॉलो करो। उनने बताया था कि उनने एक दिन में दस पूरी बुक सॉल्व कर दी थी। तो ऐसे ऐसे बोला अच्छा, तो मैंने बोला कि चलो ठीक है करके देखते हैं, जो होगा देखा जाएगा। फिर उसके बाद से सर ने जो भी बोला है उसको ए टू जेड बिल्कुल डिक्टो, चाहे कभी कभार बहुत ऐसे लगता था कि सही ना हो, कि अगर यार मेरे ऊपर फॉलो ना हो, कभी कभार ऐसा हो जाता था कि कभी डाउन भी हो जाता था। फिर उसके आफ्टर इफेक्ट दिखते थे कि मतलब हाँ बाद में, और मैंने ए टू जेड बिल्कुल अंधाधुन बोलते ना वैसे फॉलो किया सर को, और ऐसे सर को फॉलो करते गया मैं बात आगे आखिरी तक। और उसी का नतीजा है कि मतलब सर ने बहुत बार बोला, बहुत बार ऐसा लगता कि नहीं यार अब नहीं हो पा रहा है, बीच में जैसे कभी होता है इतना लंबी प्रिपरेशन होती है, ऐसा होता है तो बीच में लगता है कि हाँ यार अब नहीं हो रहा है। मेरे को भी बहुत बार एक, एक मतलब डाउनफॉल बहुत ज़्यादा आया था कि नहीं मेरे को लग रहा था नहीं मेरे प- पढ़ाई भी थोड़ी कम होने लगी थी यार, इतने कर, पता नहीं होगा कि नहीं होगा, कैसा होगा, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। फिर मैंने सर को मैसेज वैसेज किया, कॉल किया, तो सर ने बोला, सर सर को एक तो ऐसा है कि सर को जब भी मैसेज करो अगर ऐसे प्रॉब्लम होता है सर एक वर्ड लिखते हैं डोंट वरी। तो पहले मुझे लगता था कि सर बोल देते हैं डोंट वरी, अब इससे क्या होगा, सर ने तो बस डोंट वरी बोल दिया। बट फिर बाद में एक ऐसा समझ में आया कि वो डोंट वरी के मतलब बहुत ज़्यादा है कि सर आपके साथ है, सर हमारे साथ है, बस अपन को सर के राह पे चलते जाना है और जो सर बताए वो करते जाना है।
तो वही मैंने देखा, मैंने सोचा चलो अब तो सर जो बोलना है वो करते जाऊंगा। सर फिर प्रतीक सर ने बोला था, सर से किसी ने ऐसे ही पूछा क्लास में कि कितने क्वेश्चंस होने चाहिए मतलब एक दिन में, तो सर प्रतीक सर बोलते हैं अरे 500 क्वेश्चन होने चाहिए। मतलब अच्छा 500 क्वेश्चन होने चाहिए। मैंने बोला 500 तो कभी हो नहीं पाते, मतलब चलो लगा के देखते हैं। और उस दिन से मैंने 500 क्वेश्चन चालू कर दिए। फिर सर ने बोला लास्ट लास्ट में जब लास्ट के एक महीने के आसपास सर ने बोला अब ज़्यादा पढ़ाई करने का टाइम है, तो सर ने बोला कि जो डीपीटीज हैं एक दिन उठाओ, सिर्फ मॉक्स रहते हैं, सारे मॉक्स एक साथ लगा डालो, सब सारे एक साथ लगाना है। अब एक मॉक में 120 क्वेश्चन, उसमें इतने सारे कैसे लगाएं, मतलब नहीं सर ने बोला है तो लगाना है। और ऐसा होता था उसके पहले मेरे एक दिन में 200-300 क्वेश्चन ज़्यादा नहीं करता था मैं, पर उस दिन मुझे याद है मैंने 850 क्वेश्चन किए थे। और उस दिन जब सोते समय मुझे लगा था हाँ आज मैंने अच्छे से पढ़ाई करी है। और एक वो सबसे ज़्यादा मतलब रिजल्ट आने से ज़्यादा अच्छा हर दिन की सक्सेस ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि हर दिन जब मेरे अंदर लगे कि हाँ मैंने आज कुछ किया है, आज मेरा दिन बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव था, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है पढ़ाई के टाइम। तो मुझे ऐसा उस दिन से मुझे लगा कि हाँ आज से रोज़ ऐसी करूंगा। और सर जो फॉलो बोलते गए मैंने बिल्कुल अंधाधुंध फॉलो करता गया, उसी का नतीजा आज ये है। सर ने ऐसा बोला था आखिरी आखिरी टाइम कि जब भी पेपर के बीच में लगे, मैं सही बता रहा हूँ, पहले जब फर्स्ट राउंड होता है जो पेपर करते हैं मैथ्स के टाइम पे, तो फर्स्ट राउंड में अबाउट मेरे 21 क्वेश्चंस हुए थे मैथ्स के, और उसके बाद मुझे क्वेश्चन नहीं बन रहे थे, मैं बिल्कुल कोलैप्स हो गया था, मुझे क्वेश्चन बिल्कुल नहीं बन रहे थे। फिर मुझे सर की एक बात आई, याद आई, सर ने बोला था कि जब भी ऐसे कोलैप्स हो जाओ तो 10 सेकंड 15 सेकंड के लिए आंख बंद करके लंबी लंबी सांस छोड़ो और बोलो बस हो जाएगा। और मैंने वही किया और बिल्कुल 21 से वो क्वेश्चन 41 पहुंच गए, अगले सिर्फ 30 मिनट्स में वो क्वेश्चन 41 पहुंच गए। और जैसे सर ने बोला था कि ये बार बार राउंड लिया, तो सर मैं बताना चाहिए मैंने 7 राउंड में पेपर किया था मैथ्स का अटैम्प्ट, मैं, मैंने 7 राउंड में वो अटैम्प्ट किया था और 41, और मुझे पता था और कर सकता था बट कुछ कुछ उसके बाद नहीं हो पाया। और जैसे मेरा रीजनिंग बस थोड़ा हो गया था सर, उसके लिए सॉरी बोलना चाहूँगा, नहीं तो और अच्छा आ जाता। तो रीजनिंग हो गया था, थोड़ा बहुत गड़बड़ हो गई थी उसी वजह से। बाकी मैथ्स तो मेरे को लगा था हाँ चलो ठीक है, बट पेपर के बाद भी ऐसा होता है कि कुछ लोग बोल देते हैं कि हाँ ऐसा ऐसा होगा, तो कि कैसा गया नहीं पता कैसा गया। बाहर आया तो मैंने मैथ्स में 41 किया था अटेम्प्ट, बाहर आया तो लोग बोल रहे कि नहीं मेरे तो 30 है, मेरे तो 14 है, किसी बोल रहा कि मैंने अटेम्प्ट ही नहीं किया, मैथ इतना टफ था। तो उसमें डर है कि वो खुशी से ज़्यादा एक डर आ जाता है कि मैंने इतने ज़्यादा सबके इतने हुए तो मेरे इतने कैसे हुए हैं, कि मुझे डर लग रहा था कि मेरे गलत तो नहीं हो गया, क्योंकि मेरे मॉक टेस्ट में जैसे बहुत से लोग बोलते हैं कि मॉक टेस्ट में बहुत सारे गलत हो जाते हैं, तो मेरे मॉक टेस्ट में ऐसा होता था बहुत सारे बहुत बार 14-15 भी गलत हो जाते थे। तो ऐसा मुझे बहुत डर लगने लगा कि इस भी अभी तो भी तो वैसा नहीं हो गया, रीजनिंग भी उतनी खास नहीं गई है, कंप्यूटर तो बिल्कुल अपोजिट हो गया है, पता नहीं क्या हुआ है। अब मैं बहुत ज़्यादा डर रहा था। फिर मैं यहीं कोई सर के पास आया, यहीं पर सब बैठे थे तो मैं पीछे कोने में बैठा रहा, यहाँ पर देखता रहा, सर जो भी बोलते रहे सुनते रहा और फिर घर चला गया था। फिर बाद में लगा कि चलो ठीक है देखते हैं जो होगा देखा जाएगा। पर जब मार्क्स कैलकुलेट करे दूसरे दिन आंसर किया ही तो थोड़ा अच्छा लगा कि हाँ सही थे बहुत सारे, मतलब सिर्फ 41 में से मैथ्स के 3 गलत हुए थे और 3 में से भी एक क्वेश्चन कैंसिल था, तो मतलब सिर्फ 2 गलत हुए थे। तो वो बहुत अच्छा लगा कि हाँ चलो जैसा बोले सोचा था वैसा हो गया।
बाद में जैसे बहुत ज़्यादा ऐसा लग रहा था रैंक टाइम में भी रिजल्ट नहीं खुल रहा था, बहुत ज़्यादा क्लस्टर बन रहा था कि एक जगह पे हाँ बहुत से लोग वैसे वीडियो सर जैसे लेते हैं चॉइस फिलिंग वाली वीडियो ली थी जैसे सर ने, तो उसमें बहुत सारे लोग लिख देते हैं कि हाँ कि मेरे को 120 रैंक में 700 रैंक 700 नंबर वो उसमें मिले, 700 700 नंबर में इतने रैंक आई, इतने कम आई, तो मुझे लग रहा था कि पता नहीं क्या होगा। पर जब आई तो मैंने जैसे मैंने सुबह सुबह रिजल्ट खोला और मैंने तुरंत सबसे पहले सर को मैसेज किया और सर ने जब बोला कि कॉन्ग्रेचुलेशन, सर बहुत अच्छा लगा। और उसी दिन मैं आ गया सर के पास कि मतलब मैंने नहीं, मेरे को सर से मिलना है। और वो वो जैसे दंगल मूवी आपने देखा होगा, जब वो मेडल मिलता है उसको तो सर वो उसका पापा पीछे करता है कि हाँ शाबाश, वो वाली फीलिंग आई थी जब मैं जा रहा था, सर ने बोला बेटा शाबाश बहुत अच्छे, तो वो वाली फीलिंग ना मतलब बहुत अच्छी फीलिंग रहती है, वो सबको मतलब एक बार एक्सपीरियंस करने वाली फीलिंग रहती है, तो वो उस टाइम पे बहुत अच्छा लगा था। तो वही सर बहुत ज़्यादा thank you आपको, आपने आपके सपोर्ट की वजह से हुआ है, नहीं तो ऐसे तो नहीं हो पाता, क्योंकि मैंने देखा था सिलेबस खत्म होने के बाद भी नहीं हो पाया, सर आपके सपोर्ट से हुआ है, मतलब नहीं हो पाता नहीं तो, आपने और प्रतीक सर ने जो दिया है।
थैंक यू बेटा, ऑल द बेस्ट। और देखिए मैं अभी पूरा जब बच्चे कुछ बोलते हैं तो मुझे बहुत सारी चीजें जानने को मिलती हैं कि किस ढंग से आपने फाइंड चीजें प्रिपेयर करी, कैसे फॉलो किया। और ये जो आपने बोला ना, जब मैं डोंट वेरी लिखता हूँ, वो सच में यही सोच के लिखता हूँ कि मैं हूं आपके साथ, चिंता मत करो।
Yes sir.
और ये बात जिसको समझ में आ जाती है उसको डर नहीं लगता, क्योंकि मैं कभी अपने बच्चों को छोड़ता नहीं हूँ और आखिरी दिन तक पकड़े रहता हूँ ऐसे ही।
Yes sir.
और अभी भी आपको, आज भी नहीं, आज से दस साल बाद भी आप मेरे से ऐसे ही जुड़े रहोगे।
Yes sir.
और अभी ये स्टार्ट है बस आपका, अब आपको कॉलेज मिलेगा, कॉलेज के बाद वहां परफॉर्म करना है और ऐसे ही जीवन में आगे बढ़ना है। और कोई भी इंसान जो कि डिमोटिवेट है या मिसगाइडेड है उसको समय पर गाइड करना है।
Yes sir.
ये एक चीज और impetus gurukul की जो हमारी फैमिली की है, इस परंपरा को बनाए रखना है।
Yes sir. Yes sir.
और मैं चाहूंगा कि आप अपनी तरफ से क्या मैसेज देना चाहोगे उन बच्चों को जो स्पेशली फाइनल ईयर में हैं या जो फाइनल ईयर कर चुके हैं, क्योंकि कई लोग बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे होते हैं पर प्रेशर में अपनी चीजों को बिगाड़ लेते हैं, उस चीज के लिए आपका क्या मैसेज होगा?
Yes sir. Yes sir. सर ये प्रेशर वाला तो मैंने जैसे हैंडल किया था मैं वैसे ही बताऊंगा। प्रेशर पहले पहले ऐसा था कि बहुत ज़्यादा लगता था कि हाँ चलो अब क्या ये फाइनल ईयर भी है, ऐसा है वैसा है, तो बहुत ज़्यादा लगता था। पर फिर एक टाइम आया तो मैं इसलिए इसके लिए मैं भगवान को भी करना चाहूँगा, क्योंकि वो वहाँ पर मेरे को कृष्ण जी सबसे ज़्यादा मोटिवेट करते हैं मुझे। तो उनने, मैं एक क्लिप देख रहा था कोई ऐसे ही, तो उनने उसमें बोला था कि तुम अपने कर्म की वो करो, अपने उसका फल मत देखो कभी। तो मैंने उसी से वो लिया और मैंने सोचना बंद कर दिया कि मेरी कितनी रैंक आएगी, कैसी आएगी। मैंने सोचा कि बस ये एक नॉलेज है और उसमें मुझे उसको बस ग्रैब करना है और कुछ नहीं करना। ये नॉलेज है, अभी अगर मान लो नहीं भी हुआ तो बाद में कहीं ना कहीं काम आएगा। ये सिर्फ नॉलेज को मुझे ग्रैब करना और कुछ नहीं करना है। अगर ये सोच के चलोगे तो अगर बाद में अगर नहीं भी होगा ना तो तुम्हें एक लगेगा कि हाँ मैंने अपने हंड्रेड परसेंट दिया था, हो सकता है मेरे को कुछ ऐसे सर्कमस्टेंसेज हो कि कुछ हो गया हो जिसमें ना हुआ हो, बट तुम्हें ऐसे एक कॉन्फिडेंस रहेगा कि हाँ मैंने हंड्रेड परसेंट किया था और मैं आगे भी कर सकता हूँ, ऐसा रहेगा। बस यही है।
Thank you, बहुत अच्छी बात बोली आपने। भगवान श्री कृष्ण ने बिल्कुल सच बोला है और वो स्टेटमेंट लोग पढ़ते हैं पर उतारते नहीं। कर्म ही पूजा है, कर्म करो, फल की चिंता मत करो।
Yes sir, yes sir,
और हर बच्चे से मैं यही कहूंगा, बेटा आप अपने एफर्ट्स लगाओ, ये बिना सोचे कि रिजल्ट क्या होगा।
yes sir,
अगर आपके एफर्ट पॉजिटिव डायरेक्शन में है तो हो सकता है आपका रिजल्ट अच्छा हो, हो सकता है बुरा हो, पर जो आपने इस दौरान मेहनत की होगी वो बहुत कुछ सिखाई जाएगी। चलिए, all the best once again and congratulation.
thank you sir, Thank you sir.
Thank you.